नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. आज हमारी इस परिचर्चा में हमारे साथ हैं MAUGANJ विधानसभा के पूर्व विजयी उम्मीदवार, वर्तमान की बात करें तो पिछले चुनावों में CONGRESS के उम्मीदवार रहे और इनके अगर कार्य क्षेत्र की बात करते हैं तो वर्तमान में भले यह विधायक नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों में इनके कार्यकाल के प्रति एक सकारात्मक सोच देखने को मिलती है। हमारे साथ हैं SUKHENDRA SINGH BANNA जी और इनके राजनीतिक सफ़र और वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य के बारे में अपनी इस परिचर्चा में हम बातचीत करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो स्वागत करते हैं हम आपका द ख़बरदार न्यूज़ पर। स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
शुरुआत हम करते हैं जब सवालों की फहरिस्त, एक लंबी फहरिस्त लेके आते हैं तो पिछले चुनाव की ही बात करते हैं। जो आपका पाँच वर्ष का कार्यकाल रहा, उसके बाद MAUGANJ का कहीं ना कहीं एक दुर्भाग्य कहें या फिर ऐसा संयोग वियोग है कि सत्ता पक्ष के साथ यहाँ के विधायक नहीं बैठते हैं। वर्तमान समय में यहाँ PRADEEP PATEL जी हैं और ऐसा शायद पहली बार हुआ है जब सत्ता पक्ष और MAUGANJ के विधायक दोनों एक ही दल से आते हैं। आपके समय भाजपा की सरकार रही, फिर कमलनाथ की सरकार रही और वर्तमान में फिर से भाजपा की सरकार है। तो विपक्ष के होने के नाते आपने MAUGANJ के लिए क्या प्रयास किए?
देखिए, क्या है कि जब मैं विधायक था या उसके पहले भी मैं छोटे पदों पर रहा, तो MAUGANJ क्षेत्र के लिए चाहे ज़िले की बात रही हो, चाहे बाण सागर परियोजना की बात रही हो, चाहे चौरा घाट की बात रही हो, और चाहे हमारे क्षेत्र की बड़ी बड़ी रोडें जो चारों तरफ से इधर से उधर रोडों की बात हो, पानी, बिजली, सड़क, हर मुद्दों पर हमने चाहे आंदोलनों के माध्यम से हो और चाहे प्रशासन शासन स्तर पर प्रयास के माध्यम से हो और चाहे जैसे भी हो, हमने पूरी तरह से करने का प्रयास किया।
जी। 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 अगर REWA जिले की CONGRESS की बात करें, VINDHYA के CONGRESS की बात करें, तो यहाँ पर कई गुट दिखाई देते हैं। स्पष्ट तौर पर कहें तो तिवारी जी का एक गुट है, दूसरा नगर और ग्रामीण जिला अध्यक्ष जी का भी गुट है और एक गुट बन्ना गुट भी जो है तो सामने आ रहा है। तो क्या REWA या VINDHYA में जो बत्तीस तैंतीस सीटें आती हैं उसमें वर्तमान में तीन चार विधायक आपके CONGRESS के हैं, तो इस हार के लिए आप इस गुटबाजी को मानते हैं कि यही कारण है?
देखिए, गुटबाजी तो घर में भी होती है, परिवार में भी होती है, क्षेत्रों में होना स्वाभाविक है।
जी जी।
गुटबाजी उटबाजी कोई खास वजह नहीं है, थोड़ा बहुत नुकसान फायदे होते हैं।
जी। जी।
और मैं समझता हूँ कि चुनाव हार के कोई दूसरे कारण हैं और कई कारण हैं।
जी। जी।
गुटबाजी एक जनरल बात है। और फिर मैं समझता हूँ कि जब मैं MAUGANJ से विधायक बना, उस समय MAUGANJ में कोई गुटबाजी नहीं थी।
जी। जी। जी।
उसके पहले 20 सालों से MAUGANJ में कोई विधायक नहीं था, तो बहुत सारे लोग टिकट मांगते थे।
जी।
तो हमेशा क्या होता है कि जब घर में मजबूती, घर का मुखिया मजबूत हो जाता है तो गुटबाजी नहीं दिखती और समाप्त हो जाती है।
जी। नहीं होती। जी।
तो आज जब गुटबाजी की बात आप करेंगे तो चाहे भारतीय जनता पार्टी कितनी भी ताकतवर क्यों न हो, वहाँ भी गुटबाजी है, पर अभी क्या है कि नहीं दिखाई दे रही है।
जी। जी।
तो उसी तरीके से CONGRESS में हो, चाहे छोटे स्तर पर हो, चाहे बड़े पर हो, बाकी गुटबाजी उटबाजी कोई मायने नहीं है, ना कोई गुटबाजी है भी।
जी। जी।
ये सब अपना अपना अपने अपने क्षेत्र के हिसाब से सब चल रहा है।
जी। आप यहाँ पर कह रहे हैं कि आपसे पूर्व में MAUGANJ के CONGRESS कई सारे दावेदार हुआ करते थे, तो क्या माना जाए कि आपने सारे दावेदारों का मुंह बंद कर दिया?
नहीं, देखिए, जब मैं जीत गया तो सारे दा, सारे दावेदारों का मुंह बंद हो गया।
जी।
अब जैसे हार गया तो हो सकता है कि चुनाव आते तक कुछ लोग मुंह खोलें, तो ये सब चलता रहता है।
जी।
ये मेरे कहने का मतलब, मैंने बंद नहीं किया।
जी। जी।
जब नेतृत्व मजबूती से उभर करके आ, आ जाता है सामने, तो क्या होता है कि क्षेत्र की जनता हो, पार्टी के कार्यकर्ता हो, या जो भी कुछ हो, वो सब एक जगह केंद्रित हो जाते हैं।
जी। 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 जी।
तो इसलिए गुटबाजी नहीं दिखती और न कुछ ऐसी कोई खास बात होती।
जी।
उसी तरह से जैसे मुखिया घर में होता है, मुखिया मजबूत है अगर और उसकी कमान है तो लोग ना चाहते हुए भी थोड़ा सा मतलब चुप रहते हैं।
जी। जी।
अगर वही थोड़ी सी मुखिया में कमजोरी आ जाती है तो घर में हिस्सा बांट शुरू हो जाए, तो सब सामान्य बात है।
जी। तो VINDHYA में CONGRESS के एक सशक्त नेतृत्व की आवश्यकता है जो वर्तमान में नहीं है, ये मानते हैं?
देखिए, ऐसा है कि VINDHYA कभी CONGRESS के रूप में कमज़ोर नहीं था।
जी।
ये दुर्भाग्य है कि इस बार सीटें कम आई और REWA से हम लोग चुनाव हारे, नील हो गए।
जी। नील हो गए।
हमेशा VINDHYA में कांग-, प्रदेश में VINDHYA की तूती बोलती थी।
जी।
पिछली बार हम लोग 12 लोग चुनाव जीत करके गए थे और क्षेत्रों से बहुत कम विधायक आए, आते थे।
जी। जी।
तो सदन में हम लोगों का पूरा वर्चस्व था। हम लोग क्षेत्र पूरे VINDHYA की लड़ाई लिए लड़े, हम लोगों की बातें मानी जाती थी, सत्ता पक्ष तक हम लोगों से पूरे दबाव में रहता था।
जी। जी। जी।
तो ये सब सारी बातें हैं।
और फिर जब आप कह रहे हैं इतनी ताकत के साथ आपने सदन में अपनी बात उठाई, VINDHYA की बात सदन में सुनी जाती है, तूती बोली जाती है, उसके बाद फिर 10 से 15 वर्षों से आप MAUGANJ को जिला बनाने की मांग कर रहे हैं, वो जिला बनाने की मांग फिर सरकार उपेक्षा का शिकार कर देती है, तो फिर आपकी तूती कहाँ रह जाती है?
देखिए, क्या है कि जिस तरीके से MAUGANJ में, जहाँ तक MAUGANJ का सवाल है, ये पूरे VINDHYA का विषय नहीं है, जिले MAUGANJ जिले की बात, MAUGANJ का, MAUGANJ का, का नेतृत्व हमारे से पहले जो था, कहीं न कहीं इसको मजबूती से नहीं उठाया।
जी। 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 जी।
और जब मैं इस बात की लड़ाई पूरे ताकत से लड़ी उस समय कहीं कहीं भारतीय जनता पार्टी की भी सरकार थी।
जी।
आपको मालूम हो कि कई बार मैंने गिरफ्तारियां दी, कई बार REWA कलेक्ट्रेट में मैंने दबाव बनाया और सदन में भी मैंने बात रखी और पूरे दमदारी से बात रखी। निवाड़ी जब जिला बना, हमने कलेक्टर REWA को, उस समय प्रीति मैथिली कलेक्टर थी, मैंने जा करके उनसे कह दिया कि शिवराज की जनदर्शन यात्रा चल रही है और उनकी हर विधानसभा में जनदर्शन यात्रा जानी है, तो मैं आपको इसलिए बताने आए हो कि आप शासन प्रशासन के प्रतिनिधि हो REWA जिले के। शिवराज की जनदर्शन यात्रा अगर MAUGANJ आएगी तो मैं उन्हें तभी भाषण देने दूंगा जब वो MAUGANJ की जिले की घोषणा करेंगे। अगर वो MAUGANJ जिले की बात नहीं करेंगे तो मैं उन्हें भाषण नहीं, भाई बनाना तो शिवराज को ही था, बनाना तो उन सरकार को ही था, तो इसलिए मैंने कलेक्टर प्रीति मैथिली को ज्ञापन के माध्यम से मैंने ये बात कही थी। तीन बार कलेक्टर का कार्यक्रम बना, तीन बार मुख्यमंत्री का कार्यक्रम बना शिवराज जी का, लेकिन उन्होंने कार्यक्रम स्थगित किया। अब मात्र इसलिए कि उनको भरोसा था कि MAUGANJ की जनता पूरे दम से खड़ी होकर के हमसे जिले की मांग करेगी और वो जिला बनाना नहीं चाहते थे, उनकी मंशा ठीक नहीं थी। और कलेक्टर ने मुझसे कई बार संपर्क किया, एसपी ने मुझे उस समय तात्कालिक संपर्क किया कि विधायक जी जनदर्शन यात्रा होने दीजिए, जिला उला तो एक अलग से सीएम का काम। मैंने बोला देखिए मुझसे लड़ना पड़ेगा, उन्हें जिले की घोषणा करनी पड़ेगी, अन्यथा वो अपनी यात्रा कैंसिल कर दे। फिर शिवराज जी ने अपनी यात्रा यहाँ पर कैंसिल कर दी थी, तो वो नहीं हो पाया। अब जैसा कि आप ही बोल रहे थे, परिस्थितियाँ साफ हैं, परिस्थितियाँ साफ हैं, देश से लेकर के प्रदेश तक, जिले तक, विधानसभा तक एक तरफा शासन प्रशासन है। अब जिले बनने की पूरी संभावना है। मैं उम्मीद करता हूं कि जो हम लोगों ने लड़ाई लड़ी है पिछले कार्यकाल तक, वो सपना साकार होगा। और ये देखते हैं अगर नहीं होता तो जिस तरीके से मैं विधायक रहते हुए उसके पहले ज़िले की लड़ाई लड़ी है, पूरे दम से हम MAUGANJ की जनता को लेकर के मैं खड़े होकर के लड़ाई लड़ूंगा, सरकार को झुकाऊंगा और जिला बनाना पड़ेगा।
जी। और इतनी सशक्ति के साथ आपने पूरे ज़िले बनाने की बात की, एक आंदोलन की बात कही आपने, जनदर्शन यात्रा को आपने रुकवाने का प्रयास किया, वो रुक भी गई, फिर इस बार चुनाव क्यों हार गए?
देखिए क्या है कि चुनाव हारने की कई परिस्थितियां होती हैं, उस मुद्दे पर हम जाएं तो एक एक पॉइंट आपको बताए उन्हें। हार जीत आप जानते हैं कि ये वोटों का समीकरण है कि कहीं वोट इधर चला गया, कहीं उधर चला गया।
जी। जी।
बाकी जनता ने मुझे, MAUGANJ की जनता ने मुझे विश्वास दिया था। ये बात सही है कि जिस ताकत से हमने लड़ाई लड़ी थी उतना ज़्यादा वोट हमें नहीं मिल पाए, शायद उतना मिलते तो मैं आज भी मैं उसका प्रतिनिधि होता, पर मुझे इस बात का कहीं कोई अफसोस नहीं है।
तो कारण क्या पाते हैं जब आप विमर्श करते हैं, एक विचार करते हैं इस पिछले चुनाव का, और जो जीत है जो पराजय है वो तो होती रहती है, किसी भी जंग में ये जायज़ है, लेकिन कारण क्या है आपके हारने का जब आप एक अध्ययन करते हैं तो? गुटबाजी?
नहीं, कोई गुटबाजी उटबाजी नहीं है, अन्य गुटबाजी के कारण कहीं कोई मेरी हार हुई। कुछ परिस्थितियों बस समीकरण होते हैं।
जी।
बसपा भी चुनाव लड़ी, बस और उधर BJP का अब तो ईवीएम भी बहुत तेज से पूरे हिंदुस्तान के लोगों लोग जानने समझने लगे, तो इस मुद्दे भी कोई स्पष्ट नहीं है कि हम लोग हारे क्यों, समझ गए आप ना।
जी। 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 जी।
तो इसलिए मैं उसको दावे के साथ नहीं कर सकते कि हार का कारण ये है, पर हारने के छोटे छोटे कई कारण थे।
जी। जी। सरकार पे भी आरोप एक तरीके से आप लगा रहे हैं ईवीएम के माध्यम से।
ये मैं नहीं लगा रहा हूँ, आज तो हिंदुस्तान की पूरी जनता बोलने लगी।
जी। जी।
आप देखो असम में चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के, के गाड़ी में ईवीएम घूम रही, तो मैं थोड़ी कह रहा हूँ ना मैंने किया।
जी। जी। जी।
हाँ, जिस समय मैं हारा था तो थोड़ी बहुत मुझे ईवीएम पर डाउट था, तो मैं ये नहीं कह रहा कि ईवीएम ही एक कारण था, और कई कारण थे, पर ईवीएम भी एक हिंदुस्तान में बड़ा कारण है।
जी। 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 जनता की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरे, ये भी एक कारण माना जा सकता है।
हो सकता है जनता को मेरे काम अच्छे नहीं लगे, मैं स्वीकार करता हूँ कि हो सकता है जनता ने मुझे ना पसंद किया हो, इसलिए कुछ कम वोट दिया।
जी। जी। भविष्य में अगर मौका मिलता है तब फिर क्या करेंगे?
भविष्य में मौका मिलेगा जनता को, अगर हमको ये लगेगा कि नहीं हमने पिछले पाँच सालों में ठीक काम किया था, या इन पाँच सालों में विधायक न रहते हुए भी जनता के बीच में मैंने रहा, अब मेरे सेहत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, जो भी मैं विधायक रहते जिस तरीके से मेरी सक्रियता रही आमजन में, छोटा बड़ा कमज़ोर, हर दुख सुख में, अगर उनको ये लगेगा कि मैं ठीक हूँ तो जनता चुनेगी, नहीं नहीं समझ में आएगा तो फिर वो जनता को निर्णय करना है 2023 में।
जी। जी। और वर्तमान जनप्रतिनिधि जो हैं यहाँ के PRADEEP PATEL, हम पिछले दिनों आपके यहाँ के एक दुबिया मंदिर गए थे, चतुर्भुज भगवान का मंदिर है, वहाँ पर भी हमने दो आपके और इनके कार्यकाल के बारे में चर्चा की। आप एक जनप्रतिनिधि के नाते वर्तमान प्रतिनिधि के कार्यकाल को किस तरीके से देखते हैं, क्या कमियां हैं, क्या खूबियां हैं?
देखिए, ऐसा है कि MAUGANJ की जनता ने उन्हें वोट दिया है।
जी।
पहले भी वो मंत्री रहे, निगम के चेयरमैन रहे, मंत्री, कैबिनेट मंत्री का दर्जा रहा,
जी। जी।
और वो इसके पहले वो लोकसभा का भी चुनाव भारतीय बहुजन समाज पार्टी से लड़े थे।
जी।
तो देखिए वो भी अनुभवी हैं और जनता ने कुछ सोच समझ करके उन्हें वोट दिया होगा, चाहे मोदी जी के नाम पर दिया हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी के नाम पर दिया हो, चाहे PRADEEP PATEL जी के नाम पर दिया हो।
जी। जी। जी।
जनप्रतिनिधि है तो पाँच साल बाद निर्णय होगा कि कैसे हैं कैसे नहीं है, पर मैं समझता हूँ कि निश्चित रूप से वो काबिल व्यक्ति हैं।
जी। विपक्ष एक समीक्षक होता है, वो अच्छे कार्यों का और बुरे कार्यों दोनों का अवलोकन करता है, लेकिन जो आपकी बात है तो कहीं ना कहीं एक बैलेंसिंग मोड पे बैलेंस बनाने की बात कही जा रही है आपके द्वारा। तो आप, मैं आपसे आपकी समीक्षा जानना चाह रहा हूँ कि उनका कार्यकाल सकारात्मक है या नकारात्मक है, या क्या सुधार होने चाहिए? बैलेंसिंग मोड सही नहीं लगता।
भाई देखिए, ऐसा है कि उनके का, उनके काम के बारे में मैं कहूँ, ये तो आपको जनता से जा कर के पूछना चाहिए, जनता बताएगी कि अच्छा है कि बुरा है। मेरे हिसाब से मैं बोलूं कि वो ख़राब है कि अच्छे हैं, तो ये ये मुझे अधिकार इस बात का नहीं है। जैसे मैं जैसे
नहीं, जन, आप भी जनता ही हैं, आपने भी कहीं ना कहीं इस क्षेत्र का प्रतिनिधि किया है। इसके बाद जो है तो जो जनप्रतिनिधि होते हैं वो पूरे क्षेत्र के होते हैं। आप प्रत्याशी रहे हों वो पूर्व की बात है, लेकिन वर्तमान में एक जागरूक नागरिक के नाते आप उस कार्य को किस तरीके से देखते हैं, सवाल ये है आपसे।
ये पाँच साल बाद तय होगा जब उनके कार्यकाल समाप्त हो जाएंगे।
जी। जी।
देखिए क्या है कि मैं पाँच साल विधायक रहते हुए मैंने क्या किया, पाँच साल विधायक अगर उनको MAUGANJ की जनता ने अवसर दिया, सरकार भी उनकी है, तो ये पाँच साल बाद ही तय हो गए।
जी।
अभी ढाई तीन साल बीते हैं और दो साल का कार्यकाल बचा हुआ है।
जी।
इसके पहले हमें ये कह देना कि नहीं ये काम नहीं हुआ, वो काम नहीं आया, ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए, ये मैं समझता हूँ ये गलत बात है।
जी। इससे बचते हैं आप।
इसलिए नहीं, बचने की क्या बात है भाई, अभी दो साल का कार्यकाल बचा हुआ है, वो तय हो जाएगा कि क्या किए क्या नहीं किए, जनता खुद ही उसमें निर्णय करेगी।
जी।
तो वो कापी जांचने का काम तो जनता का है ना।
जी।
अच्छा काम करेंगे तो जनता उन्हें फिर जिताएगी, जनता को नहीं समझ में आएगा तो फिर जो आगे करना होगा वो करेगी।
एक जनप्रतिनिधि के नाते आप जनता से स्वयं को ऊपर समझ रहे हैं। एक जनप्रतिनिधि के नाते आप कह रहे हैं जनता तय करेगी, आप भी जनता हैं, मैं ऐसा मानता हूं, लेकिन आप खुद को जनप्रतिनिधि।
देखिए, अगर मैं अगर मैं प्रत्याशी नहीं होता, मैं कांग एक एक पार्टी से चुनाव नहीं लड़ा होता, तो शायद मैं उनके बारे में कुछ अच्छा बुरा, जो अच्छा होता तो अच्छा, अच्छा तो बोल ही सकता हूँ, बुरा भी बोल सकता था।
जी। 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 जी।
लेकिन ये है कि अगर मैं चुनाव नहीं चुनाव अगर लड़ा हूँ तो ये मुझे बोलने का हक नहीं है, ये सिर्फ जनता को ही निर्णय है।
जी। जी, एक विपक्षी नेता के तौर पर आप जी।
इसलिए कि हम लोग हम लोग एक परीक्षार्थी थे, हम भी परीक्षार्थी थे, वो भी परीक्षार्थी।
जी।
फिलहाल वो परीक्षा में पास हुए, आगे का काम हो वो सिर्फ MAUGANJ की जनता का ही है।
जी। जी। MRIGENDRA SINGH जी भी आ चुके हैं आपके CONGRESS के परिवार में, जो पूर्व में अभी आपके प्रतिद्वंदी रहे हैं, अब आगे की नीति क्या रहेगी?
अब देखिए क्या है कि पार्टी में है, पार्टी पार्टी का काम करें, जनता की सेवा करें, बाकी तो आप जानते हैं कि 2023 में जो होगा वो सब सामने होगा।
जी। जी। जी, जो भी होगा स्वीकार होगा।
है ही है, कौन सी कोई ऐसी बात थोड़ी है।
जी। अब हम चलते हैं थोड़ा सा VINDHYAPRADESH. 1956 कई सारे राज्यों को मिलाकर के VINDHYAPRADESH को सम्मिलित कर दिया गया मध्य प्रदेश में, और उसके बाद कई सारे ऐसे राज्य रहे, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ पृथक किया गया, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड बना दिया गया, बिहार से झारखंड हुआ, और पिछले 2014-15 में आंध्र प्रदेश से तेलंगाना बन गया। बार बार VINDHYAPRADESH के पुनरोदय की बात उठती रही है। कई सारे संगठन, कई सारे राजनीतिक लोग, दल तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन कई सारे राजनीतिक लोग इसको लेकर के बार बार बातें कहते रहे हैं। लोगों के जनमन में भी ये बात है। VINDHYAPRADESH को लेकर के आप क्या सोचते हैं?
देखिए, VINDHYAPRADESH अपना था, VINDHYAPRADESH होना भी चाहिए और समय समय पर इसकी मांग उठती भी रहती है कि क्यों टूटा, उसको बनाया जाए।
जी। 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 जी।
लेकिन क्या है कि VINDHYAPRADESH अक्सर बड़ा नेतृत्व किया है, अब VINDHYAPRADESH की सोच सदैव बड़ी रही है, इसलिए जो है तो उनको मध्य प्रदेश जैसे जब था तो VINDHYAPRADESH के लोग ये चाहते हैं कि हम मध्य प्रदेश के शासक बने, छोटे प्रांत में उन्हें बनना मतलब ज़्यादा थोड़ा सा उस समय मैं समझता हूँ कि उनके मन में बातें नहीं आती, लेकिन मेरा ये मानना है कि VINDHYAPRADESH अपना था, VINDHYAPRADESH बनने से अपने क्षेत्र का ज़्यादा विकास होगा, तो हम इसके पक्ष में हैं।
जी। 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 बनना चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
भविष्य में कोई आंदोलन?
भविष्य में देखिए क्या है कि हमारे लिए तो जिला चुनौती है, तो पहले हम जिले की बात करें, इसके बाद हम VINDHYA की लड़ाई लड़ें, समझ गए आप ना।
जी। जी। जी।
और रही बात यह कि जहाँ समर्थन का सवाल है तो एक VINDHYAPRADESH का नागरिक होने के नाते मेरा समर्थन है।
जी। तो अगर प्रदेश बनता है तब तो जिला बनाना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है।
बिल्कुल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा।
लेकिन जिले के लिए ज़्यादा जद्दोजहद करनी पड़ रही है।
नहीं, अब ये देखिए कि अब सब सरकारें को निर्णय, निर्णय लेना है और हम लोगों का मुद्दा भी जिला था, तो हम लोग जिला ही नहीं बना पाए तो VINDHYAPRADESH की बात हो।
जी। जी।
लेकिन आपकी बात यह सही है कि अगर VINDHYAPRADESH बनेगा तो जिला बनना आसान होगा, इसीलिए हम लोगों का समर्थन है कि VINDHYAPRADESH बने।
जी। क्या संभावनाएं देखते हैं अगर VINDHYAPRADESH यहाँ पर बनता है तो?
VINDHYAPRADESH बनेगा तो प-, पूर्व में रहा, बहुत सारी बातें हैं, पूरा सिंगरौली हमारे VINDHYAPRADESH में रहेगा, पूरा सिंगरौली पूरा खर्चा चला रहा है पूरे प्रदेश का, यहाँ तक कि बिजली जो तैयार हो जाती है तो पूरे देश के लिए जाती है।
जी। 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 जी।
तो हमारा VINDHYA बिजली बे बिजली के एक ऐसा वो है और खनिज पदार्थ हैं, पन्ना उन्ना भी अपने बीच में आ सकता है, वहाँ सोने की खदानें हैं, वहाँ सारी चीज़ें, तो VINDHYA प्रदेश हीरे की खदानें, तो यहाँ तो VINDHYAPRADESH में काफ़ी खनिज पदार्थ हैं, प-, प-, पत्थरों को पत्थर हैं, सारी चीज़ें।
जी। जी। हीरे की खदानें हैं। जी।
तो हम समझते हैं कि चाहे छत्तीसगढ़ हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे VINDHYAPRADESH हो, जहाँ VINDHYAPRADESH की बात आएगा तो सब पर भारी VINDHYAPRADESH पड़ेगा, इसलिए बेहतर होगा।
जी। जी। आपने कही VINDHYA बड़ी सोच लेके हमेशा चलता रहा है, शुरुआत से अब तक प्रदेश में राज करने की बात करते हैं।
हम्म, हम्म।
वर्तमान में 28 विधायक हैं, फिर भी जो होते एक भी मंत्री नहीं बनता, ऐसे राज करेंगे?
देखिए कहाँ नहीं, ऐसा नहीं है। अब ये भारतीय जनता पार्टी की बात है। अभी गो-, अ, उन्होंने भी आखिर उनको बनाना पड़ा, अ, विधानसभा अध्यक्ष बनाना पड़ा।
ये तो झुनझुना हुआ ना।
कैसे झुंझुना हुआ? आप, अब मैं सदन में रहा हूँ, मैं विधानसभा के पावर, पावर जानता हूँ, चाहे झुंझुना मानिए, पर यह है कि विधानसभा का पावर बना तो दबाव में आकर के VINDHYAPRADESH को इग्नोर करने की क्षमता प्रदेश में किसी भी दल को नहीं है, किसी भी दल को नहीं है।
जी। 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 जी।
बना, बनाए नहीं, लेकिन उन्होंने अपनी गलती को सुधारने का भी प्रयास किया।
जी। तो इस चीज़ से आप संतुष्ट हो जाते हैं कि विधानसभा अध्यक्ष पद यहाँ पर मिल गया, मंत्री एक भी नहीं बने, तो क्या संतुष्ट हो सकते हैं?
देखिए ऐसा है कि वो भारतीय जनता, मेरी बात आप सुने, वो भारतीय जनता पार्टी का है, वो किसको मंत्री बनाए किसको न बनाए, हम लोगों से क्या लेना।
मंत्री बनना चाहिए कि नहीं? सीधी सी बात यह है।
हमारा दल होता तब मेरे संतुष्टि और असंतुष्टि का विषय होता, समझ गए।
जी। जी।
इसलिए आपका ये प्रश्न मैं समझता हूँ कि मुझसे पूछने के बजाय भारतीय जनता पार्टी के लोगों से पूछो।
जी।
बाकी विधानसभा अध्यक्ष बने ना बने, हाँ ये है कि जो है अच्छा है।
उनके विधानसभा अध्यक्ष बनने से जो ये क्षेत्र है उसमें कुछ गति आएगी विकास में, ऐसा लगता है?
हम तो समझते हैं कि जिला हमारा बनना चाहिए।
जी।
हम्म।
अगर नहीं बनता है तो मैं समझता हूँ ये, ये हमारे आठों आठों नहीं, कम से कम हमारे दो तीन विधायकों की तो नाकामी मानी ही जाएगी।
ऐसा लगता है कि अब बनेगा?
अगर जिला नहीं बनेगा, विधानसभा अध्यक्ष की भी नाकामी मानी जाएगी।
दो तीन विधायकों की नाकामी क्यों मानी जाएगी, आठे आठों की क्यों नहीं मानी जाएगी?
इसलिए कि देखिए, हाँ, इसलिए नहीं मानी जाएगी कि भाई वो राजेंद्र शुक्ला जी REWA के विधायक हैं, वो क्यों चाहेंगे कि हमारा MAUGANJ जिला बने?
जी। जी।
वो के पी त्रिपाठी क्यों चाहेंगे कि हमारा जिला MAUGANJ बने?
जी।
वो सिमरिया का सिरमौर के विधायक दिव्यराज सिंह क्यों चाहेंगे कि REWA जिला बने?
जी। जी।
भाई जो देव तालाब है, MAUGANJ है, इवन then Mangawan है, आपके त्योंथर हैं, ये लोग चाहेंगे कि हमारा MAUGANJ जिला बने।
जी।
इनकी नाकामी मानी जाएगी अगर MAUGANJ जिला नहीं बनेगा तो।
जी। जी। और जब CONGRESS की सरकार रही, चार सीटें थी, उसके बाद एक मंत्री पद हमारे पास आया, इंद्रजीत पटेल जी के बेटे को यहाँ पे बनाया गया ग्रामीण मंत्री। उसके बाद फिर से सत्ता बदली, कहीं ना कहीं एक बार पंद्रह वर्षों के बाद CONGRESS की सत्ता आई प्रदेश में, उसके बाद फिर बाईस विधायक जो है तो दल बदल कर लेते हैं। तो क्या आप अपने स्तर पर ये मानते हैं कि CONGRESS पार्टी गलत उम्मीदवारों का चयन की या फिर उम्मीदवारों के चयन में सही तरीके से सार्थक नहीं हो सकी?
देखिए, परिस्थितियाँ होती हैं।
जी।
अब तोड़ भाज की राजनीति चल रही है और इस समय भारतीय जनता पार्टी के पास पैसे हैं, उनके पास ईवीएम है, उनके पास सारी चीज़ सिस्टम होने के कारण वो पैसे से विधायकों को खरीद रहे हैं और खरीद करके उन्होंने सरकार बनाई।
जी। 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 जी।
कोई इसमें बहुत बड़ी बात नहीं थी।
जी।
ये बात सही है कि आत्मसम्मान इन सब चीज़ का ख्याल रखना चाहिए।
जी।
हम लोग भी विधायक थे, हम लोगों के पास भी कभी कभी एक आध मैटरों में बात आई, लेकिन हम लोगों ने कभी ऐसी बात नहीं सोची और पता नहीं क्या उसमें जो भी बातें रही हों, पर ऐसा एक जो हुआ एकदम गलत हुआ।
जी। जी। जी।
अब उसको क्या कहें। अब
सिंधिया जी के बारे में क्या कहेंगे?
सिंधिया जी देखिए, वो सदैव से उनका खानदान ठाट बाट में रहा और सदैव से जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो उनके उनके खानदान के ऊपर आरोप आए कि वो झांसी की रानी के साथ उन्होंने मतलब गद्दारी की।
जी। जी। जी।
तो गद्दारी का विषय ये था कि वो अपने राज, वो अंग्रेज़ों से उनका साठगांठ, उनकी तालमेल, वो अपना राजपाट छोड़ना नहीं चाहते थे।
जी। जी। जी।
उसी तरीके से जब से ये लोकसभा का चुनाव सिंधिया जी हार गए थे तो उनका दिल्ली का बंगला खाली हो गया।
जी।
उनको ये आभास होने लगा कि लोकसभा अगला जीत पाऊँगा कि नहीं जीत पाऊँगा। तो इन सब बात को उनको ये लगा कि मेरा ठाट बाट अब चला जाएगा। अब उनको भारतीय जनता पार्टी में ये महसूस होने लगा कि CONGRESS में रह करके संघर्ष के अलावा कुछ भी नहीं बचा है, यहाँ संघर्ष करना पड़ेगा।
जी।
और CONGRESS तो देखिए आज से नहीं, हमेशा से संघर्षशीलों की पार्टी रही है और संघर्ष करे, देश आज़ाद कराए, सारी बात हुई।
जी।
CONGRESS में जिसको रहना है वो संघर्ष करना ही पड़ेगा।
जी। जी।
अब वो चले गए, भारतीय जनता पार्टी उन्होंने चुन लिया, अब फिर से अपने कोठे में चले गए, फिर से उनका ठाट बाट सही हो गया।
जी। जी।
तो देखिए वो राजवंशी ठाट बाट के लोग हैं, वो कभी भी संघर्ष की, की स्थिति में कहीं नहीं जा सकते, वो सिर्फ ठाट बाट में रहने वाले लोग।
जी। जी। यही बात मैंने आपके कांग्रेस महासचिव मध्य प्रदेश के नाती राजा से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि वो धोखेबाज हैं, जैसा कि आपने कहा उनके ऊपर दाग है, अंग्रेज़ों से साठ-गांठ का आरोप आप लगा रहे हैं। तो जब तक आपके दल में थे तब तक वो दाग धुले हुए थे और जैसे ही बाहर चले जाते हैं तैसे ही वो दाग लग जाते हैं।
देखिए, हम ये नहीं, हमने कहा कि वो दागदार हैं, ये हमने इतिहास बताया।
आपने आप आप आपने अभी बताया कि अंग्रेज़ों साठ गांठ की गई थी उन।
हमने देखिए, हमने हमने नहीं तो आप भी आप भी कहीं न कहीं इतिहास पढ़े होंगे।
मैं बिल्कुल उस चीज़ का समर्थन कर रहा हूँ, मैं आपकी बात से समर्थन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सवाल ये है कि जब तक साथ में है तब तक अच्छे हैं, जब चले गए दागदार हो गए।
हाँ, तो बस वही बात है। हम कहते हम ये कहते हैं, हम नहीं, उनको कोई अच्छा नहीं कहा, कभी भी अच्छा नहीं।
पहले भी नहीं किए।
हम कहते शिवराज सिंह चौहान ने उनको वहाँ जा कर के भाषण दिए, मुख्यमंत्री रहते हुए कहा, आ, कई बार गद्दार कहा।
हम्म हम्म
इसके बाद जब पार्टी में आए तो विभीषण कहा।
हम्म
आज भी उसी भारतीय जनता पार्टी में वो हैं, जहाँ की जब उनका सम्मान समारोह चल रहा था, सदस्यता चल रही थी, आ, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष बैठे थे, उस मंच पर शिवराज सिंह ने कहा कि ये विभीषण हमारे बीच में आ गए, अब हमारी जीत निश्चित है।
हम्म। तब तो आपको फिर रावण भी कह दिया उन्होंने उसी मंच से।
हाँ, वही मैं कह रहा हूँ ना। देखिए क्या है कि अब कोई राजनीति में रह, रहता, अब उनके पिताजी कांग्रेस में सांसद रहे, टिकट से चुनाव लड़े, ये सब सारी बातें, वो पार्टी छोड़ करके चले गए। वो तो हम, ये मेरा कहना है कि वो राजनसी ठाट बाट के लोग हैं। हमने एक लाइन बोली, राजनसी ठाट बाट के लोग हैं, वो सिर्फ अगर रहेंगे तो अपने ठाट बाट में ही रहेंगे।
सत्ता के प्यासे लोग।
हाँ, सत्ता के प्यासे लोग, उनको चाहे अंग्रेजों से साठगांठ करना पड़े, चाहे भारतीय जनता पार्टी से साठगांठ पड़ना कर पड़े, चाहे नाथूराम गोडसे से साठगांठ करना पड़े, उन्हें रहना है सत्ता में।
जी।
समझ गए आप ना? सत्ता के बाहर वो रहे, जैसे मछली पानी में के बगैर नहीं रह सकती एक मिनट, उस तरीके से वो भी सत्ता में रह। मैं गद्दार नहीं कर रहा उनको, वो मछली रूपी लोग हैं।
जी। जी।
हाँ, बगैर जल नहीं रह सकते।
शब्दों के माध्यम से दूसरी उपमा देने चाह रहे हैं, कहना वही चाह रहे हैं।
हम देखें <laughs> हो गया, आप चाहे जो समझे, पर यथार्थ है। हम लोग देखो, माने चाहे धूप में बैठा हो, चाहे गर्मी ठंडी सब बराबर है।
जी। जी।
ठंडी में बैठा दो तो भी बैठे रहेंगे, गर्मी में बैठा हो तो भी बैठे रहेंगे।
जी। जी।
अब बहुत ऐसे कांग्रेस के लीडर हैं, आप देखो राहुल गांधी जी का ही देखो कि चाहे दक्षिण हो तो भी उसी स्पीड से पहुंच रहे हैं, उत्तर हो उसी स्पीड से पहुंच रहे हैं, उनके सेहत पर कोई असर नहीं पड़ रहा है, न हार का न जीत का।
जी। जी।
कितना भाई राजीव गांधी जी की हत्या हुई, श्रीमती इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आज़ादी दिलाई, लेकिन इसके बावजूद उस खानदान पर कोई असर नहीं है, आज भी टिके हुए हैं।
जी। जी। लेकिन अब तो टिके ही हुए हैं।
टिके हुए हैं तो स्वाभाविक है, टिके रहे तो मान ये मतलब आप कह सकते हैं टिके हुए हैं, लेकिन यह है कि समय आता है, बनता है और बिगड़ता है।
जी।
अगर टिके हैं तो निश्चित रूप से आने वाले समय में उज्जवल भविष्य भी है उनका।
धूप गर्मी बरसात की आप बात कर रहे हैं, वर्तमान में तीन कृषि बिल सरकार के द्वारा लाए गए हैं, पूरे देश भर में किसान आंदोलन कर रहे हैं, आरोप लग रहे हैं कि कांग्रेस किसानों के कंधे पर बैठ कर के बंदूक चलाने की कोशिश कर रही है, क्या कहेंगे इस पर?
हम नहीं, बिल्कुल गलत बात है। किसान पूरी तरह से आंदोलित है। मैं खुद गया था उस बॉर्डर पर, तीन दिन में रहा हूँ और वहाँ का जज्बा देख करके कहीं से नहीं लग रहा था कि कांग्रेस ने या किसान स्वप्रेरणा से अपनी जो स्थिति है, अपनी स्थिति को देख करके किसान स्वयं इसकी लड़ाई छेड़े हैं।
जी। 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 जी।
और रही बात ही, कांग्रेस सदैव किसानों के हित में काम किया, चाहे पंडित जवाहरलाल नेहरू समय के समय से लेकर के लाल बहादुर शास्त्री के जय जवान जय किसान से लेकर के डॉक्टर मनमोहन सिंह के के बहत्तर हज़ार करोड़ किसानों के कर्ज माफ़ी से लेकर के यहाँ तक कि अंतिम समय में किसान कमल कमलनाथ जी की सरकार मध्य प्रदेश में थी, सत्ताईस लाख किसानों का कर्ज माफ़ किया।
जी। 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 जी।
तो किसान सदैव किसान, कांग्रेस सदैव किसान के साथ रही और हमेशा रहेगी। जय जवान जय किसान का नारा कांग्रेस का है और हमेशा, तो इसलिए कांग्रेस कभी कंधे पर बंदूक नहीं, किसानों के साथ खड़ी रही कांग्रेस, ये आप कह सकते हैं।
जी। किसान कांग्रेस किसानों के साथ है, लेकिन फिर 22 विधानसभा उपचुनाव में किसान कांग्रेस के साथ नहीं होते हैं और चुनाव हार जाते हैं।
देखिए, हम आपको बताएं, चुनाव हार जीत के कई कारण होते हैं, सिर्फ किसान का विषय नहीं है उसमें।
जी। देश में हम मानते हैं कि 70 परसेंट अब भी किसान हैं।
हम ये कह हम ये कह रहे हैं कि कई कारण हारने के होते हैं। मैंने कहा कभी ये प्रदेश जीत जा, अब जैसे पांच राज्यों का चुनाव हो रहा है तो आप क्या समझते हैं कि एक तरफा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है क्या?
जी। जी। जी।
कहीं टीएमसी की भी सरकार बनेगी, कहीं आपके असम में कांग्रेस की भी बन सकती है, तमिलनाडु में किसी की बन सकती है, केरल में कांग्रेस की बन, तो ये देखिए परिस्थितियों पर है चुनाव।
जी। जी।
अब फिर एक बहुत बड़ा कारण जो उभर करके सामने आ रहा है इस समय, जब तक ईवीएम का स्पष्टीकरण नहीं हो, हो सकता आज की डेट में हो, हो, होगा, तब तक दावे के साथ आप नहीं कह सकते कि किन कारणों से जीत और हार हो सक हो रही है।
जी। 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 KISANBILL का जो मसौदा था वो कांग्रेस के सरकार में 2009 से लगातार बनाया जा रहा था।
हम्म।
वर्तमान में वो तीनों बिल जो थे जनता को पेश कर दिए गए हैं। क्या परिवर्तन थे, क्यों आंदोलन हो रहा है?
देखिए देखिए, ऐसा है कि नरेंद्र मोदी ने तो वो काम किया है कि अंधेर नगरी और चौपट राजा।
जी।
कांग्रेस ने खाद्य सुरक्षा अधिनियम एक रुपये किलो गेहूं एक रुपये चावल लागू किया,
जी।
आज चल रहा है पूरे देश में।
जी।
कांग्रेस ने प्रधानमंत्री आवास योजना, ये भी कांग्रेस डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार ने दिया।
जी। इंदिरा गांधी आवास योजना।
कांग्रेस हाँ, हाँ का, नहीं वो तो था ही, प्रधानमंत्री आवास योजना जो डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए जो अभी नारा नरेंद्र मोदी देते हैं कि गरीबों का घर और अमीरों का घर मैं बराबर कर दूंगा, वो उनका नारा नहीं है, वो डॉक्टर मनमोहन सिंह की सोच थी और उसी के आधार पर यह आज चल रहा है।
जी। जी। जी।
तीसरी बात, जीएसटी हो या नोटबंदी हो, इस पर भी कांग्रेस ने जब कानून बनाया, लेकिन जब सारे इसमें लोग बैठ करके जो इसके बुद्धिजीवी हैं, जो इसके मतलब आप समझ सकते हैं कि अर्थशास्त्री हैं, सबने बैठ करके उसको देखा तो ये लगा कि आने वाले समय में अगर इसको लागू कर दें तो भारत की जनता परेशान हो जाएगी।
जी। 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 अर्थशास्त्री हैं जो जी। जी।
लेकिन नरेंद्र मोदी जी के पास ऐसा कुछ काम नहीं था, वो जा करके उसको रातों रात लागू कर दिए।
जी।
आज उसी का परिणाम पूरा देश भोग रहा है।
जी।
जब डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार थी तो साढ़े सात परसेंट, आप भी जानते हैं, सात दशमलव पाँच परसेंट भारत की आर्थिक स्थिति हो गई थी। आज भारत की हालत क्या हो गई है, ये कोई बात छुपी नहीं। भारत आर्थिक स्थिति से पूरी तरह से जूझ रहा, ये सिर्फ नरेंद्र मोदी की नीतियों और उनके वित्त मंत्री के नीतियों के कारण हो रहा।
जी। जी। जी।
उसी तरीके से ये KISANBILL, KISANBILL भले CONGRESS ने रूप देखा कि इसमें क्या हो सकता है, लेकिन आप ये, लेकिन CONGRESS ने इसको वापस इसलिए कर दिया कि CONGRESS जानती थी कि ये किसानों के हित में नहीं होगा।
जी। जो KISANBILL है, तो KISANBILL पे क्या कमियां देखते हैं आप?
देखिए, हम कमियां अगर नहीं होती तो इतने आंदोलन इतने दिन तक क्यों चलते, इतना किसान अपनी हत्या कराने में क्यों तुला है सरकार से?
जी। जी।
पूरी तरह से किसानों के खिलाफ यह बिल है।
जी।
और मैं ये समझता हूँ कि जब भारत का किसान आंदोलित है और आंदोलन कर रहा है कि हमें यह बिल नहीं चाहिए, तो नरेंद्र मोदी, जहां भारत की जनता 80% खेती बाड़ी करती है हिंदुस्तान में, तो उनको किसानों को बैठा करके निर्णय अपने आप ले लेना चाहिए कि हम किसानों के खिलाफ ये बिल नहीं लाएंगे, उसको वापस करते हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन बड़े दुर्भाग्य के साथ कहना पड़ रहा है कि यह KISANBILL नरेंद्र मोदी के द्वारा नहीं लाया गया, बल्कि उद्योगपति अंबानी, अडानी जैसे लोगों के द्वारा लाया गया है।
जी। जी।
और कहीं न कहीं पूरी तरह से वो व्यवसायीकरण करना चाहते हैं, निजीकरण करना चाहते हैं, इसलिए वो इसके पक्ष में नहीं है कि ये KISANBILL वापस हो।
जी।
गोदामें बन चुकी हैं, बोरियां बन गई हैं, तो कहाँ से ये बिल वापस होगा?
जी।
इसलिए वो लड़ाई चल रही है। जबकि उनको एक लाइन का इसमें सवाल है कि ये दुकान मेरे खिलाफ है, वो दुकान बंद कर देनी चाहिए, लेकिन ऐसा वो नहीं कर रहे।
जी। नहीं कर रहे हैं। एमएसपी पे क्या मानना है?
हमने आपसे कहा ना कि ये चाहे एमएसपी हो चाहे जो कुछ भी हो, हम इसमें ज़्यादा बात न करते हुए एक लाइन के खिलाफ है कि जो किसान चाहते हो वो होना चाहिए।
जी। जी। जी।
किसान का कहना यह है कि ये सारे बिल वापस हो जाने चाहिए, तीनों कानून वापस होना चाहिए, तीनों कानून उनको वापस कर लेना चाहिए।
जी।
इसलिए जो चल रहा है, मंडियां चल रही हैं हमारी, हमारे गोदाम चल रहे हैं, हमारे खरीदी केंद्र चल रहे हैं, ये अगर चल रहे हैं तो इसमें मोदी जी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
नहीं होनी चाहिए। जी। आपने कई सारे मुद्दों को लेकर के अपनी बेबाकी से राय रखी, आपने अपना समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार।
धन्यवाद, आप अपना समय लेकर के मुझसे पूछने और जानने आए और कहीं न कहीं इसमें हमारे क्षेत्र के, के प्रति आपकी चिंता रही, इसके लिए मैं आपको भी धन्यवाद देना चाहता हूँ।
जी। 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 तो ये थे हमारे साथ SUKHENDRA SINGH BANNA जी, जो पूर्व विधायक रह चुके हैं, और इनसे हमने जनता से जुड़े हुए, क्षेत्र से जुड़े हुए और देश से जुड़े हुए राजनीतिक परिदृश्य के कई सवाल किए। बड़ी ही बेबाकी के साथ सुखेन्द्र सिंह जी ने हमारे सवालों का जवाब दिया। देखते रहिए।